Hello guys, this is Mohit Ahirwar और आज का अपना टॉपिक है menstrual cycle. देखिए, menstrual cycle एक one of the most important जो इवेंट है अकर्स होता है कहाँ पे, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में। तो आज उसके बारे में अपन पढ़ने वाले हैं, किस तरह से होता है, कितनी Phases होती हैं इसमें, और मेन पार्ट जो कॉर्पस ल्यूटियम होता है जो यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछा जाता है उसको अपन डिटेल में देखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले अपन देख रहे हैं menstrual cycle. It is defined as cyclic events that take place in rhythmic fashion during reproductive period of a women's life. तो देखिए क्या है, इसमें जुड़ा हुआ है साइकिल। साइकिल का मतलब दोबारा होना, एक बार हो गया फिर उसके बाद दोबारा होना, और कैसे रिदम में कि बार बार एक रिदम पकड़ लिए कि हाँ कितने दिन में होना है, बार बार उतने दिन में होगा। तो एक रिदमिक फैशन में साइक्लिक इवेंट होता है, उसको क्या बोलते हैं अपन लोग, menstrual cycle. ठीक है, तो साइक्लिक इवेंट है जो कहाँ पे रिदमिक फैशन में होता है during reproductive period of women's life. Commencement of menstrual cycle called menarche. Menarche कहलाता है जो मतलब शुरुआत होती है जो कहाँ पे होती है, बारह से पंद्रह साल की उम्र में शुरू हो जाती है। ठीक है, सेसेशन इज कॉल्ड मेनोपॉज। तो जब रुक कब जाता है, पैंतालीस से पचास साल की उम्र में ये रुक जाता है। ठीक है, अब अपन देखते हैं menstrual cycle में क्या क्या चेंजेस होते हैं, कहाँ कहाँ पर चेंजेस होते हैं और किस तरह से होते हैं। तो सबसे पहले चेंज है ओवेरियन चेंजेस। देखिए अपन ने जो अपन का फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम वाला पार्ट है उसमें क्या होती है, ओवरी। ओवरीज के बाद फिर क्या होता है, यूटरस, सर्विक्स, वेजाइना, ये मेन मेन पार्ट होते हैं। ठीक है, तो इन चार पार्ट में अलग अलग तरह के चेंजेस होंगे। सबसे पहले अपन देखिए ओवरी में, तो ओवरी में क्या होता है, इसमें क्या अपन का जो वो ओवा का फॉर्मेशन होता है ओवरी में, तो ओवा के फॉर्मेशन के दौरान कौन कौन सी Phases होती हैं। सबसे पहले उसका प्रिपरेशन होता है, मतलब उसका फॉर्मेशन होना, फिर उसके बाद उसमें से ओवा का रिलीज़ हो जाना फेलोपियन ट्यूब में, फिर उसके बचे हुए पार्ट को किस तरह से सिक्रेटरी पार्ट में एक तरह की ग्लैंड में कन्वर्ट हो जाता है, तो वो इवेंट्स होते हैं कहाँ पे, ओवरी में। ठीक है, तो सबसे पहले अपन देखेंगे ओवेरियन चेंजेस, फिर यूटेराइन चेंजेस। यूटरस में क्या चेंजेस होते हैं कि menstrual cycle के दौरान किस तरह से वो एंडो जो उसकी एंडोमेट्रियम होती है वो किस तरह से बह जाती है, फिर उसके बाद नई एंडोमेट्रियम आती है, प्रोलिफरेशन होता है, फिर उसके बाद सिक्रेटरी फेज में आ जाती है। वेजाइनल चेंजेस देखेंगे, वेजाइना में क्या क्या चेंजेस होते हैं, सर्विक्स में क्या किस तरह के चेंजेस होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले अपन देख रहे हैं ओवेरियन चेंजेस। तो ओवेरियन चेंजेस में होती हैं दो फेज, एक होती है फॉलिकुलर फेज और एक होती है ल्यूटियल फेज। तो सबसे पहले अपन देख रहे हैं फॉलिकुलर फेज। फॉलिकुलर फेज मतलब इसमें फॉलिकुलर फेज मतलब जो ओवा है उसको रिलीज करवाने के लिए पहले ग्राफियन फॉलिकल बनेगा। ग्राफियन फॉलिकल मतलब छोटी छोटी सेल्स से एक बड़ा सा, एक तरह से मान सकते हैं अपन लोग, सेल्स कवर कर रही है ओवा को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवाने के लिए, तो उसको एक बड़ी सी स्ट्रक्चर बन जाएगी जिसको बोलते हैं ग्राफियन फॉलिकल। तो फॉलिकल मतलब सेल्स बहुत सारी इकट्ठी हो जाती हैं। ठीक है, तो वो हो जाती है फॉलिकुलर फेज। फॉलिकुलर फेज के बाद फिर मेंस्ट्रुअल जो अपन का रिलीज हो जाना, ओवम रिलीज हो जाता है, उसके बाद आ जाती है अपन की ल्यूटियल फेज। तो extend from fifth day of cycle until time of ovulation which take place on fourteenth day. तो ओव्यूलेशन तक होने तक ये क्या होती है, फॉलिकुलर फेज मेंटेन रहती है। In this maturation of ovum with development of ovarian follicle. तो ओवेरियन फॉलिकल का डेवलपमेंट होता है और साथ ही क्या होता है, ओवम का मैच्योरेशन होता है। ठीक है, फिर आती है अपन की ल्यूटियल फेज। तो ल्यूटियल फेज में क्या होती है, ये एक्सटेंड करती है बिटवीन पंद्रह से अट्ठाईस दिन के लिए of menstrual cycle. Menstrual cycle के पंद्रह से अट्ठाईस दिन के लिए एक्सटेंड करती है। During this corpus luteum develop hence called luteal phase. तो इस दौरान क्या होता है, कॉर्पस ल्यूटियम का डेवलपमेंट भी होता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं अपन, ल्यूटियल फेज भी बोलते हैं। ठीक है।
अब अपन देखते हैं यूटेराइन चेंजेस। यूटेराइन चेंजेस जो होते हैं वो तीन फेज में होते हैं। सबसे पहले मेंस्ट्रुअल फेज। मेंस्ट्रुअल फेज में क्या होगा, जो अपन की एंडोमेट्रियम होगी वो के, अ, टूट के बाहर निकल जाएगी। फिर होता है अपन का प्रोलिफरेटिव फेज। प्रोलिफरेटिव में वापस से एंडोमेट्रियम फिर से प्रोलिफरेशन होने लगेगा। फिर सिक्रीटरी फेज, तो इसमें क्या होगी, हार्मोन रिलेटेड चेंजेस होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अपन देखते हैं मेंस्ट्रुअल फेज में क्या होता है। After ovulation if pregnancy does not occur, thickened endometrium is shed और desquamated and expelled out by vagina along with blood and tissue fluid. तो क्या होती है, ये टूट के ब्लड और टिश्यू फ्लूइड के साथ बाहर निकल जाती है, ठीक है, वेजाइना के through. Proliferative phase, proliferative phase में क्या होती है, it extend from fifth day to fourteen day of menstruation, that is between the day when menstruation stop and day of ovulation. तो डे जब मेंस्ट्रुएशन जो स्टॉप हुआ है उसके बाद से जब तक ओव्यूलेशन हो रहा है तो उस टाइम तक कहाँ पे प्रोलिफरेटिव फेज आती है। इसमें क्या होते हैं, चेंजेस हो रहे हैं कि अगर जो अपन का फर्टिलाइजेशन हुआ तो फर्टिलाइजेशन के आफ्टर क्या हो गया, उसमें प्रेगनेंसी के लिए पहले से अपन के यूटेरस को तैयार करना होता है, ठीक है। Correspond the follicular phase of ovarian cycle, तो एक तरह से फॉलिकुलर फेज को भी करस्पॉन्ड करती है जो अपन के ओवरी में हो रहे थे। तो उसमें जिस तरह से ओवम का मैचुरेशन होते जा रहा है, फॉलिकुलर सेल्स बनती जा रही हैं, फिर अब ओवम रिलीज होगा, ओवम रिलीज होने के बाद कहाँ पे यूटेरस में आएगा, तो उसके बाद क्या होती है, एंडोमेट्रियम और थिकन होती जाती है ताकि उसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवा पाए फर्टिलाइज फर्टिलाइजेशन के बाद, ठीक है। फिर अपन देखते हैं secretory phase, extend between fifteen day and twenty eight day of menstrual cycle, between the day of ovulation to day when menstruation of next cycle commence. तो कब से कब तक, जब ओव्यूलेशन शुरू हुआ, जो ओव्यूलेशन हो गया उस दिन से लेकर के मेंस्ट्रुएशन तक। तो मेंस्ट्रुएशन नेक्स्ट साइकिल कब शुरू होगा, अट्ठाईसवें दिन, अट्ठाईसवें दिन से पाँचवें दिन तक चलता है, ठीक है। तो उस टाइम तक कौन सिक्रीटरी फेज रहेगी। तो इसमें क्या रहता है, अगर ओव्यूलेशन हो गया तो इसमें क्या होती है, और ज़्यादा प्रोलिफरेशन होने लगता है एंडोमेट्रियम का और हार्मोन रिलेटेड चेंजेस होने लग चेंजेस होने लगते हैं, ठीक है, सिक्रीटरी फेज में। अब अपन देखते हैं changes in cervix. Changes in सब सर्विक्स और वेजाइना में लगभग सेम ही है, एक प्रोलिफरेटिव फेज हो जाएगा, एक सिक्रीटरी फेज हो जाएगा। तो दो चेंज अपन को देखने हैं, प्रोलिफरेशन में अपन सेल, उसकी जो सेल्स रहेगी, उसकी वॉल्स रहेंगी, उनका प्रोलिफरेशन करवा देंगे, और सिक्रीटरी फेज में कोई ना कोई सब्सटेंस सिक्रीट होगा, ठीक है। तो ये दो चेंजेस मोर कॉमन होते हैं इसमें सर्विक्स में। तो पहले सर्विक्स आता है इसलिए उसको, उसको देखते हैं अपन। Proliferative phase, mucous membrane of cervix become thinner and more alkaline due to oestrogen. तो ईस्ट्रोजन की वजह से बहुत ज़्यादा एल्कलाइन हो जाती है, ठीक है। Help in survival and motility of spermatozoa. तो अभी फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ है तो उसके लिए क्या करेंगे कि मोटिलिटी प्रोवाइड करवाते हैं किसको, स्पर्मेटोजोआ के, ताकि आसानी से कहाँ तक पहुँच पाए, फैलोपियन ट्यूब तक पहुँच पाए और वहाँ पर क्या फर्टिलाइजेशन हो पाए, ठीक है। अब आती है अपन की सिक्रीटरी फेज। तो इसमें क्या होता है, mucous membrane become more thicker and adhesive because action of progesterone. तो प्रोजेस्ट्रॉन के एक्शन की वजह से क्या हो जाती है, बहुत ज़्यादा थिक हो जाती है और एडहेसिव हो जाती है, ताकि अब कोई एक बार फर्टिलाइजेशन हो गया तो अब कोई दूसरा स्पर्म इंटर ना कर पाए या कोई अदर चीज़ इंटर ना कर पाए, इस वजह से क्या हो जाती है, ये थिक हो जाती है, ठीक है। फिर देखते हैं अपन लोग वेजाइनल चेंजेस। तो वेजाइनल चेंजेस भी दो हैं, कौन से, प्रोलिफरेटिव और सिक्रीटरी। इसमें क्या होती है, epithelial cells of vagina are cornified due to oestrogen. तो ईस्ट्रोजन की वजह से क्या हो जाती है, कॉर्निफाइड हो जाती है। और सिक्रीटरी फेज में क्या होता है, vaginal epithelium proliferate due to progesterone. तो अब और ज़्यादा प्रोलिफरेट होगी और साथ ही क्या हो जाती है, इसमें क्या होता है, वेजाइना में इन्फेक्शन ना हो पाए, इस वजह से क्या होती है, वो उसका जो पीएच रहता है पीएच भी इंक्रीज हो जाता है और साथ ही क्या होती है इन्फ्लेट इन्फिल्ट्रेट टाइप की, मतलब किसी को निकलने नहीं देती है। तो इस तरह से वेजाइना में भी चेंजेस हो जाते हैं और सर्विक्स में भी चेंजेस हो जाते हैं, ठीक है। बस ये ध्यान रखना है अपन को कि प्रोलिफरेटिव फेज में सर्विक्स में क्या होता है, एल्कलाइन हो जाता है, जो प्रेफर करता है कि ज़्यादा से ज़्यादा स्पर्म एंटर कर पाएँ और वो फर्टिलाइजेशन करवा पाएँ। जबकि वेजाइनल चेंजेस की जो सिक्योरिटी फेज होती है उसमें क्या होता है, पीएच अल्कलाइन वो एसिडिक हो जाता है, इस वजह से क्या हो जाता है, स्पर्म एंटर नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो ये रहे अपन की menstrual cycle. Thank you guys, please like share and subscribe the channel. आप ज़्यादा से ज़्यादा मेडिकल ग्रुप में भेजें ताकि सबको एक वीडियो प्रोवाइड हो पाए। आपकी यूनिवर्सिटी एग्जाम आने वाले हैं तो उसमें क्या होते हैं, इतना नोट्स अगर आप लिख के आते हो तो ये सफिशिएंट है आपके लिए, ठीक है। ज़्यादा अपन को नहीं लिखना है, जितना बता रहा हूँ उतना लिख के आते हो तो आपको सफिशिएंट नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। Thank you guys.